bihar board जब से टेस्ट एग्जाम लिया है तब से छात्रों में परेशानी हो गई है कि अब जो है परीक्षा का पैटर्न क्या होगा, Objective कितने नंबर का पूछा जाएगा, क्योंकि टेस्ट एग्जाम जो लिया गया है उसमें 50 नंबर का एग्जाम हुआ था, लेकिन Objective के पैटर्न में बदलाव देखने को मिला जिससे छात्र परेशान हो गए। तो बदलाव क्या था कि बदलाव ये था कि 25 नंबर का Objective जो है वो यहाँ पे बनाना था, लेकिन क्वेश्चन जो है वो 30 ही दिए गए थे, यानी 25 नंबर का बनाना था और केवल 5 ही एक्स्ट्रा प्रश्न दिए गए थे। और यहीं से छात्रों के मन में परेशानी जो है वो पैदा हुई है और तरह तरह की वीडियो यूट्यूब पे भी सामने आ गई जिससे छात्र परेशान है। और परेशानी इसलिए भी है कि एक तरफ यहाँ पे जो सेंटर परीक्षा है वो भी यहाँ पे 27 अक्टूबर से होने जा रही है। मासिक टेस्ट परीक्षा के बाद इंटर का 27 अक्टूबर से आपका सेंटर परीक्षा है, 23 नंबर से मैट्रिक का सेंटर परीक्षा है और ऐसे में सेंटर परीक्षा का प्रश्न भी बिहार बोर्ड जारी करेगी और इसका रिजल्ट भी ऑनलाइन दिया जाएगा और आपका फरवरी में फाइनल एग्जाम होगा। ऐसे में छात्र जो है किस पैटर्न से तैयारी करें, Objective में पैटर्न क्या होगा, छात्रों के मन में लगातार ये सवाल जो है वो यहाँ पे बना हुआ है। तो आपको मैं बताने जा रहा हूँ कि फाइनल एग्जाम का जो पैटर्न होगा वो क्या होगा। तो इससे पहले चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और वीडियो को लाइक और शेयर कर देंगे सभी दोस्तों के साथ, ताकि सही भी को सही जानकारी यहाँ पे मिल सके कि फाइनल एग्जाम में बिहार बोर्ड किस पैटर्न पे एग्जाम लेगा। क्या पुराना पैटर्न जो 100 Objective का था, 100 और 70 Objective का, ठीक है, लैंग्वेज पेपर में 100 Objective और यहाँ पे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ बायो, ठीक है, जिसमें आप प्रैक्टिकल होता है उसमें 70 Objective, क्या इस पैटर्न पे पूछेगा या जो टेस्ट एग्जाम का पैटर्न दिया गया है कि आपका 30 में 25, तो क्या वहाँ पे 60 Objective में 50 Objective बनाने होंगे? ठीक है, ये छात्रों के मन में जो सवाल है इस वीडियो के बाद क्लियर हो जाएगा। देखिए इस चीज़ को समझिए, यहाँ पे ये जो है जैसा कि आपके मन में सवाल है कि यहाँ पे ऐसा पैटर्न टेस्ट एग्जाम में आखिर क्यों दिया गया, क्यों जो है 25 प्रश्न ही दिए गए, 30 प्रश्न का ऑप्शन में 25 प्रश्न बनाने दिए गए, तो क्या 50 प्रश्न में तीस पचास में 25 बनाने का ऑप्शन क्यों नहीं दिया गया? देखिए इसका सबसे बड़ा आंसर मैं आपको यहाँ पे बता दूं, क्योंकि ये टेस्ट एग्जाम है और टेस्ट एग्जाम जो है सिर्फ और सिर्फ जो है टेस्ट के लिए लिया जा रहा है, तो कहीं भी ज़्यादा अगर ज़्यादा ऑप्शंस दिए जाएंगे तो ज़्यादा पेपर प्रिंट करने की वजह बनेगी, ठीक है, जो कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति चाहती नहीं थी। तो इसीलिए यहाँ पे 30 प्रश्न ही दिए गए जिसमें 25 प्रश्नों के ही आपको आंसर देने थे। लेकिन फाइनल एग्जाम की बात कर ले, जो फाइनल एग्जाम होगा उसमें जो लास्ट ईयर का जो पैटर्न आपने देखा था कि 100 में आपको 50 Objective बनाने होते थे लैंग्वेज पेपर में, और जिसमें प्रैक्टिकल का होता था हिसाब किताब उसमें 70 में पैंतीस पैंतीस बनाने होते थे, यानी दुगने विकल्प आते थे।
तो क्या 2024 में भी दुगना विकल्प आएगा? तो इसका जवाब देखिए, यहाँ पे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी करके नहीं कहा है कि मैं यहाँ पे पैटर्न जो है वो बदल रहा हूँ। जब तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आ जाता कि पैटर्न बदला जा रहा है, तब तक आपको जो है पुराने पैटर्न पे ही तैयारी करनी होगी, यानी 100 Objective और 70 Objective, जो कि आपका प्रैक्टिकल वाले में और बिना प्रैक्टिकल वाले में 100 Objective, जिसमें 50 बनाने थे और 70 में 35 बनाने थे। अब बड़ा सवाल, क्या पैटर्न बदल सकता है? तो इसका जवाब है नहीं। ठीक है, 90% चांसेज है कि आपके पैटर्न जो है वो नहीं बदलेंगे। क्यों नहीं बदलेंगे? ठीक है, क्योंकि बिहार बोर्ड का जो रिजल्ट जो सुधार हुआ है वो पैटर्न की वजह से ही सुधार हुआ है, और बिहार बोर्ड कभी नहीं चाहिए उनका रिजल्ट का जो स्तर जो पिछले 3 से 4 सालों में इतना अच्छा बढ़ा है, जब से Objective दुगने पूछे गए हैं, तो बिहार बोर्ड कभी नहीं चाहेगी कि उसका लेवल जो है वो ख़राब हो, और सामने आपका इलेक्शन भी है। तो इस कंडीशन को देखते हुए यहाँ पे सबसे बड़ी बात 27 अक्टूबर को क्लियर हो जाएगा कि आपके कितने Objective पूछे जाएंगे। ठीक है, तो अभी मान के चले कोई पैटर्न में बदलाव नहीं हुआ है। 100 Objective में आपको यहाँ पे 50 बनाने होंगे और 70 में 35 बनाने होंगे। इसका कंफर्मेशन आपको 27 अक्टूबर से होने वाली इंटर सेंटर परीक्षा में आपको मिल जाएगी। और आपको इस चैनल पे क्लास भी कराई जा रही है फाइनल एग्जाम, सेंटर एग्जाम सभी का, जो कि शाम 7 बजे आपको इस चैनल पे शुरू है। शाम 7 बजे और रात्रि 9 बजे दो टाइम में अलग अलग सब्जेक्ट की क्लासें चल रही है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और whatsapp group, Telegram group जरूर से ज्वाइन कर लेंगे ताकि क्लास से जुड़ सकें और अपना सपना जो है 80% 90% का पूरा कर सकें, क्योंकि क्रैश कोर्स इस चैनल पे शुरू हो चुका है। तो जो ये बच्चे क्रैश कोर्स में हिस्सा लेना चाहते हैं, whatsapp group फटाफट तरीके से ज्वाइन कर लें। बिहार बोर्ड inter exam 2024 का क्रैश कोर्स फ्री में यूट्यूब पे शुरू कर दिया गया है abhishek tutorial यूट्यूब चैनल पे। तो फटाफट whatsapp group ज्वाइन कर लें और वीडियो को शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ, ताकि सभी को सही जानकारी मिल सके। मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। बने रहें चैनल के साथ। Thank you so much for watching this video.